Hello guys, welcome back to the playlist of computer system security. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CSRF की। अब CSRF की फुल फॉर्म और इससे रिलेटेड जो भी डाउट्स है, जो भी कॉन्सेप्ट्स है, वो सभी आज हम डिस्कस करेंगे with the help of example. So इससे पहले कि मैं इस वीडियो को स्टार्ट करूं, let me give you the full form of CSRF, जो कि होती है हमारी basically cross site request forgery. अब ये बेसिकली CSRF के नाम से मैं इसे बार-बार इस वीडियो के अंदर प्रोनाउंस करूंगा और आपको ये समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि बेसिकली CSRF होता क्या है और क्यों इसको हम जो है कंप्यूटर सिस्टम सिक्योरिटी की प्लेलिस्ट में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मानते हैं और क्यों इसे हम डिस्कस करते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया cross site request forgery, जिसे हम बार-बार CSRF भी बोल रहे हैं, ये बेसिकली हमारी एक वेब सिक्योरिटी की वल्नरेबिलिटी होती है जो कि अटैकर को अलाउ करती है कि वो कुछ ऐसा कर सके जिससे यूज़र जो है जो वो नहीं चाहकर भी कर सकता है। इट मीन्स यूज़र को जो है अटैकर इस सिचुएशन में डाल देगा कि यूज़र जो एक्शन परफॉर्म नहीं करना चाहता वो एक्शन भी जो है यूज़र वहाँ पे परफॉर्म कर देगा। तो CSRF that is cross site request forgery एक ऐसा अटैक है, एक ऐसी वेब सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी है जो कि अटैकर को, हैकर्स को अलाउ करती है कि वो यूज़र्स को उन सिचुएशंस में डाल सके कि यूज़र जो एक्शंस परफॉर्म नहीं करना चाहता है उनको भी जो है वो परफॉर्म कर सके। इसकी डिटेल्ड और इसका पूरा एलेबोरेशन आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे with the help of example. लेकिन उससे पहले इसके बारे में CSRF की थोड़ी और हिस्ट्री, थोड़ी और डिटेलिंग जानते हैं। तो बेसिकली CSRF जो है अटैकर को अलाउ करवाता है कि वो कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस क्रिएट कर सके सेम ओरिजिन पॉलिसी के। सेम ओरिजिन पॉलिसी का मीनिंग है जिस पेज पे यूजर है, जिस वेबसाइट पे यूजर है, उसी ओरिजिन पे, उसी पेज पे, उसी वेबसाइट पे रहकर यूज़र जो है कुछ ऐसा एक्शन परफॉर्म करे, कुछ ऐसा अनइंटेंशनली एक्शन परफॉर्म करे जो वो खुद नहीं चाहता, बट अटैकर ने उसे उस सर्कमस्टांस में, उस सिचुएशन में पुटअप कर दिया है, उस सिचुएशन में डाल दिया है कि उसे वो एक्शन परफॉर्म करना पड़ेगा। और ये जो CSRF attack है ये बेसिकली इस तरीके से हैकर डिज़ाइन करते हैं कि यूज़र जो है अपनी जिस वेबसाइट पे वो विजिट कर रहा है उस वेबसाइट को लीव ना करे और कोई दूसरी वेबसाइट जो है उसके अंदर इंटरफेयर ना करे। तो बेसिकली ये पहला ऐसा अटैक है हमारी इस कंप्यूटर सिस्टम सिक्योरिटी की प्लेलिस्ट के अंदर जिसके अंदर जो है किसी दूसरी वेबसाइट से या फिर किसी दूसरी प्लेस से अटैक नहीं आ रहा है। अटैकर ने जो है आपको ऐसी सिचुएशन में डाल दिया कि आप जिस पेज पे है, जिस वेबसाइट पे, आपको वहीं पे रह के जो है अटैक मिल जाएगा, आपको वहीं पे होते हुए कुछ ऐसा एक्शन परफॉर्म करना पड़ेगा जो कि अटैकर चाहता है। अब इसकी थोड़ी और डिस्क्रिप्शन की बेसिकली जो हमारा CSRF attack है इसका इम्पैक्ट क्या है हमारी वेब सिक्योरिटी के ऊपर। तो जब भी कोई भी एक CSRF attack successful होता है तो उसके अंदर जो है अटैकर जो है विक्टिम से, जिसे हम यूजर बोलेंगे, विक्टिम यूजर जो है उससे जो है कुछ ऐसे अनइंटेंशनली एक्शन परफॉर्म करवा लेगा जो कि यूजर नहीं करना चाहता। अब इसका एक यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने आपके लिए डिज़ाइन किया है। आपने देखा होगा बहुत सारी जब भी आप किसी वेबसाइट पे विजिट करते हैं तो आपने जो भी ईमेल एड्रेस या फिर जो भी लॉगिन क्रेडेंशियल्स आपके उस वेबसाइट पे सेव है, ईमेल एड्रेस और पासवर्ड, ये दो चीज़ें मैं अभी के लिए इस वीडियो में लॉगिन क्रेडेंशियल्स के अंदर काउंट कर रहा हूँ। Email address and the second one is password. और डिटेलिंग में जाए तो कुछ फंड्स ट्रांसफ़र की बात कर रहे हैं हम, कोई भी ऑनलाइन ऐसे अमाउंट ट्रांसफ़र कर रहे हैं, कुछ डिटेल्स ट्रांसफ़र कर रहे हैं जो कि पर्सनल है, तो उस वेबसाइट के अंदर, उस वेब पेज के अंदर आपने अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स, ईमेल और पासवर्ड दोनों बिल्कुल सही डाले हैं, दोनों आपने बिल्कुल सही राइट किए हैं, सही टाइप किए हैं, सही पुटअप किए हैं। बट एक्चुअल में क्या होगा, उस पेज के अंदर अगर CSRF attack inserted है हैकर के द्वारा, हैकर ने उसके अंदर कुछ अटैक, कुछ कोड एम्बेड कर रखा है जो कि CSRF cross site request forgery attack के अंदर आता है, तो आपने देखा होगा कि वो पासवर्ड्स को गलत बता देगा और वो बार बार जो है वो वेबसाइट, वो पेज आपसे पासवर्ड को री एंटर करवाएगा। अब जब बार बार आप अपने पासवर्ड को री एंटर करेंगे तो आपके जितने भी पॉसिबल पासवर्ड हो सकते हैं आप उन सभी को जो है उस पेज पे टाइप करेंगे और हैकर को जो है जो भी आपने पासवर्ड वहाँ पे टाइप करे हैं उन सभी का जो है एक्सेस और पूरा कंट्रोल जो है उसको मिल जाएगा। बिकॉज आपके जो भी पॉसिबल आउटपुट्स थे, जो भी पॉसिबल पासवर्ड्स थे, आपने वहाँ पे मेंशन कर दिए और उन सभी की डिटेल जो है एक फाइल की फॉर्म में अटैकर के पास चली गई और उसके पास सेव हो गई। अब जब भी चाहे आपके कंसेंट के बिना cross site request forgery attack की हेल्प से जो है हैकर जो है आपके उस अकाउंट के पासवर्ड को जो है यूज़ कर सकता है, जो कि अनइंटेंशनली कैसे हुआ, बिकॉज आप नहीं चाहते थे कि आपके जितने भी पॉसिबल आउटपुट्स हैं, जितने भी पॉसिबल पासवर्ड्स हैं वो हैकर को पता चले, बट हैकर ने आपको ऐसी सिचुएशन में डाल दिया, आपके पासवर्ड्स को बार-बार गलत बता दिया, जिससे आपने क्या किया, आपके जितने भी पॉसिबल पासवर्ड हो सकते थे उन सभी को आपने वहाँ पे मेंशन कर दिया और उसकी सारी डिटेल्स जो है हमारे हैकर के पास चली गई। जब सारी डिटेल्स हैकर के पास है तो हैकर के पास जितने भी पॉसिबल पासवर्ड्स थे आपके, उन सभी की डिटेल है वो सबको ट्राई करके जो है आपके अकाउंट को जो है एक्सेस कर सकता है और यूज़र के अकाउंट का फुल कंट्रोल ले सकता है। उसके बाद कोई भी पेमेंट कर सकता है, कोई भी फंड ट्रांसफ़र कर सकता है, कोई भी आपकी पर्सनल डिटेल्स को स्टील कर सकता है, शेयर कर सकता है। और ऐसा करने के बाद उस एप्लीकेशन से रिलेटेड जो भी आपका डेटा होगा, जो भी आपकी फंक्शनैलिटीज़ होगी, उसको जो है हैकर कंप्लीटली एक्सेस कर सकता है। एक और इसी से रिलेटेड कंप्लीट एक अटैक है CSRF का, जिसे हम बोलते हैं CSS, that is cross site scripting. इसकी जो डिटेलिंग है, इसका जो इलेबरेशन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.